हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Pankaj Panjwani एंड आज हम जो पाइथन का प्रोग्राम देखने वाले हैं तो वो भी एक सिंपल प्रोग्राम है जिसमें हम तीन इनपुट्स यूज़र से लेंगे, उन, उनको डिस्प्ले करेंगे। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने देखा था एज इनपुट किया था, उसको डिस्प्ले किया था। तो धीरे धीरे हम अपना जो लेवल है वो इंक्रीज़ करते जाएंगे। बिल्कुल बिगनर लेवल से मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस लिए हुए हैं। तो हमें तीन वैल्यूज़ इनपुट करवानी है, ठीक है। हम चाहें तो एक इनपुट फंक्शन के अंदर भी तीन वैल्यूज़ ले सकते हैं, बट फिर वहाँ पे आपको स्प्लिट वाला कंसेप्ट लगाना पड़ेगा, लूप लगाना पड़ेगा। तो अभी हम बेसिक तरीके से करते हैं कि सिंपली हम इनपुट से जैसे पहले हमने डेटा लिया था वैसे ही हम लेते हैं। तो हमको क्या लेना है, ग्रेड इनपुट करवाना है। तो मैंने लिखा एंटर your grade. तो डेटा कुछ भी हो सकता है, ये तो मैंने एक एग्जांपल ले लिया है कि तीन अलग अलग वैल्यूज़ लेना है। तो मैंने लिखा एंटर your grade and जो ग्रेड आएगा उसको ग्रेड नाम के वेरिएबल में स्टोर कर लेंगे। उसके बाद हम दूसरी वैल्यू इनपुट कर लेंगे। आप चाहो तो एक एक वैल्यू इनपुट करवा के उसको डिस्प्ले करवाते जाओ, या पहले सारी वैल्यूज़ इनपुट करवा लो फिर एक साथ डिस्प्ले करवा लो। तो हमने पहले मैसेज दिया ग्रेड इनपुट करो, ग्रेड यूज़र ने इनपुट कर दिया, फिर उसको मैसेज दे दिया एंटर your roll number. तो यूज़र अपना roll no एंटर कर देगा एंड उसको भी मैं स्टोर कर लूँगा एक वेरिएबल में। वेरिएबल का जो नाम होता है उसमें आप अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हो। तो ये मैंने अंडरस्कोर यूज़ कर लिया, मैं चाहता तो ऐसा भी लिख सकता था बट थोड़ा और ज़्यादा मीनिंगफुल दिखेगा। roll no इस तरीके से अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हैं, है ना। अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हो, अल्फ़ाबेट आप यूज़ कर सकते हो, कैपिटल हो स्मॉल हो, या नंबर भी यूज़ कर सकते हो। और इसके अलावा कोई स्पेशल कैरेक्टर हम यूज़ नहीं करते। वेरिएबल के नाम में आप अंडरस्कोर के अलावा कोई स्पेशल कैरेक्टर दूसरा यूज़ नहीं करोगे, ठीक है। अंडरस्कोर या फिर नंबर्स या फिर अल्फ़ाबेट्स, बट शुरुआत हमेशा जो होती है वेरिएबल के नाम की वो अल्फ़ाबेट या फिर अंडरस्कोर से होगी, ठीक है। नंबर से स्टार्टिंग आप नहीं करते हो, ठीक है। तो roll no लेके मैंने roll no में डाल दिया एंड उसके बाद मैंने, ठीक है, तो इस तरीके से बीच बीच में जहाँ मुझे समझ में आएगा तो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता रहूँगा। तो लॉजिक्स आपको डेवलप करने हैं तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जितना हो सके प्रैक्टिस करो, टाइपिंग करो तो आपके कंसेप्ट भी क्लियर होते जाएंगे एंड सिंटेक्स भी आपको याद होते जाएगा, ठीक है। ग्रेड लिया, roll no लिया, उसके बाद मुझे परसेंटेज लेना है, एंटर your percentage, ठीक है। तो ये परसेंटेज की जो वैल्यू आएगी उसको मैं रिसीव कर लूँगा एक वेरिएबल के अंदर। तो मैंने परसेंटेज वेरिएबल के अंदर इसको रिसीव कर लिया। अब इन तीनों वैल्यूज़ को मैं डिस्प्ले कर देता हूँ। अभी तक तो मैंने क्या किया, इनपुट कर लिया, तीनों वैल्यूज़ इनपुट ले ली।
एंड इन तीनों को मैं डिस्प्ले कर देता हूँ तो प्रिंट फ़ंक्शन का हम यूज़ करते हैं। तो मैंने सबसे पहले लिखा your grade is या फिर डायरेक्ट में लिख देता हूँ ग्रेड जैसा भी आपको मैसेज देना हो। तो मैंने ग्रेड लिखा और जो ग्रेड की वैल्यू होगी वो यहाँ पे कॉमा के बाद डिस्प्ले कर दी। ये जो कॉमा सिंबल होता है ना प्रिंट में, वो अपने आप एक स्पेस भी दे देता है। ग्रेड आएगा, जैसे अभी अभी नहीं, पहले मैं तीनों को प्रिंट करवा देता हूँ। तो ये भी आप ध्यान रखो कि कॉमा जो होता है ना पाइथन में, वो क्या करता है एक स्पेस भी हमें दे देता है। तो ये स्पेस एक्स्ट्रा मुझे लगाने की यहाँ ज़रूरत नहीं पड़ती। सी वगैरह में हम जब करते थे तो एक्स्ट्रा स्पेस का भी ध्यान देते थे सी सी प्लस प्लस वगैरह में, इवन जावा में भी, ठीक है। तो ग्रेड ग्रेड के बाद मैंने लिखा roll no. एंड उसके बाद roll no के बाद मुझे डिस्प्ले करवाना है परसेंटेज। तो यहाँ पे मैंने roll no को डिस्प्ले करवा दिया, roll no एंड उसके बाद परसेंटेज, ठीक है। अब इन तीनों को मैं प्रिंट करवा देता हूँ। तो एंटर your grade, मैंने यहाँ पे ग्रेड एंटर कर दिया, सपोज ए एंटर किया। फिर उसके बाद दूसरा मैसेज आया roll no के लिए, roll no मैंने डाल दिया 44, परसेंटेज मैंने डाल दिया 76.55 66। तो ये तीनों जो डेटा जाएंगे ना, हमने डाले तो अलग अलग हैं। पहला डेटा हमारा स्ट्रिंग है, दूसरा इंटीजर है, तीसरा जो है फ्लोट है, ठीक है, फ्लोट या डेसिमल आप बोल सकते हो। तो ये तीन अलग अलग टाइप के डेटा हमने एंटर किए हैं, बट ये तीनों जब जाएंगे इनपुट के थ्रू तो स्ट्रिंग के फॉर्म में जाएंगे। बट यहाँ पे हमें कोई कैलकुलेशंस तो करना नहीं है, लेना है, डिस्प्ले करना है, तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्ट्रिंग के फॉर्म में भी जाएँ तो कोई दिक्कत नहीं है, आउटपुट में तो हमें डिस्प्ले हो जाएंगे। तो ये तीनों डिस्प्ले हो गए। तो मैंने कहा था ना स्पेस भी आ जाता है, तो ये देखो स्पेस भी आ गया। तो कॉमा जो होता है ना हमें स्पेस भी दे देता है, ओके। तो grade, roll number and percentage ये हमें डिस्प्ले हो गया, ओके। इसी तरीके से आप अपने से और क्वेश्चंस बनाते जाओ, हमें ये डेटा लेना है, ये डिस्प्ले करना है, एंड मैं धीरे धीरे आपके लॉजिक्स इंप्रूव करते जाऊंगा। अभी मैं यहाँ पे एफ स्ट्रिंग का भी यूज़ करूँगा, जैसे पॉइंट के बाद जो वैल्यूज़ हैं उनको लिमिट करना भी सिखाऊंगा। तो धीरे धीरे हम अपना लेवल इंक्रीज़ करते जाएंगे आने वाले वीडियोस में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.